Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Poor Movie Goer पे। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं नेटफ्लिक्स की documentary series House of Secrets the Burari deaths के बारे में। यहाँ पर आपको तीन एपिसोड में दिल्ली की एक क्राइम की कहानी देखने को मिलती है। साल 2018 जून का महीना, जब दिल्ली के एक मिडिल क्लास परिवार के घर में करीब 11 लोगों की लाशें मिली थी और सभी की सभी लाशें एक ही पोज में मिली थी, मतलब कि 11 लोगों को फांसी लगाकर मारा गया था या तो इन 11 लोगों ने फांसी लगाकर सुसाइड कर लिया था। तो क्या है इन डेथ्स के पीछे की असली कहानी और आखिर क्यों 11 लोगों ने अपनी जान गंवा दी, क्या एक्चुअल में उनके साथ हुआ था, क्या परिस्थितियां थी उनके परिवार में और क्या सीक्रेट्स थे उनकी फैमिली में, ये सब कुछ जानने के लिए आपको तीन एपिसोड की ये डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ देखनी पड़ेगी। तो अब हम बात करें कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ों के बारे में। उससे पहले यहाँ पर मैं एक पॉइंट क्लियर करना चाहूँगा। अगर आप लोगों ने इससे पहले बुराड़ी डेथ्स के बारे में काफ़ी कुछ जान रखा है या अगर आप लोगों ने न्यूज़ चैनल्स या इंटरनेट में इस केस के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ रखा है, पूरी कहानी अगर आप लोग जानते हो इस केस के बारे में, तब तो ये जो तीन एपिसोड की सीरीज़ है आपको उतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं लगने वाली। लेकिन अगर आपने इस केस के बारे में बस हल्का फुल्का कहीं पर पढ़ा था या न्यूज़ चैनल पर एक दो बार देखा था, उतना गहराई से अगर आप लोग इस केस के बारे में नहीं जानते आखिर क्यों इन 11 लोगों की जान गई थी, इसके बारे में अगर आप लोग को कुछ भी नहीं आइडिया है, तब तो ये सीरीज़ पूरी तरीके से आपको एक मिस्ट्री टाइप की सीरीज़ देखने को लगेगी, जहां पर आपको काफ़ी एंगेजिंग वे में कहानी देखने को मिलती है। और जिस तरीके से यहाँ पर आपको इंटरव्यूज़ देखने को मिलते हैं, जितना यहाँ पर करीबी से आप इन सारे मेंबर्स को जानते हो, वो मैंने आज तक किसी भी डॉक्यूमेंट्री में फील नहीं किया था। यहाँ पर जो 11 लोगों की जान चली गई है, वो 11 लोग एक्चुअल में कौन थे, कैसा उनका परिवार था, कैसे उनके रिलेटिव्स थे, कैसे उनके नाइबर्स थे, उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था इन लोगों की तरफ, और साथ ही साथ यहाँ पर जो पुलिस वाले हैं, जो मीडिया है, मीडिया का क्या रोल था, मीडिया किस तरीके से इस केस को एक अलग ही पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहा था, एक अलग ही रूप देने का कोशिश कर रहा था इस केस को। साथ ही साथ पुलिस वालों को क्या-क्या परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था, किस तरीके से यहाँ पर पुलिस वालों को लिंक्स मिलते हैं जिसके चलते उनका इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ता है, किस तरीके से ये पूरी मिस्ट्री सॉल्व होती है, ये सारी चीज़ें आपको इस सीरीज़ में काफ़ी डिटेलिंग में बताई गई है, जो कि आपको पक्का इम्प्रेस करेगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो स्क्रीन प्ले आपको देखने को मिलता है, मतलब कि जिस तरीके से कहानी यहाँ पर आगे बढ़ती है, जो प्रेजेंटेशन है वो आपको काफ़ी ज़्यादा एंगेज रखता है। एक मर्डर मिस्ट्री आप जैसे देख रहे हो, आपको इस टाइप का फील होगा, जो आपको कई जगहों पर अलग-अलग चीज़ें सोचने पर मजबूर कर देगा। तो इस सीरीज़ को देखते वक्त मैं काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब फील करने लगा था, मैं काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करने लगा था। कई ऐसे चीज़ें सामने आती हैं, करीब एक डेढ़ एपिसोड देखने के बाद कई ऐसी चीज़ें सामने आती हैं जो आपको काफ़ी हद तक शॉक करने में कामयाब होती हैं।
तो कुल मिला जुला कर ये पूरा मेरा एक्सपीरियंस रहा इस सीरीज़ को देखते वक्त, ये तीन एपिसोड की डॉक्यूमेंट्री को देखते वक्त। तो अगर आप लोगों ने बुराड़ी केस के बारे में उतना कुछ नहीं पढ़ा है, नहीं जाना है, तब तो डेफिनेटली ये एक बहुत ही ज़बरदस्त सीरीज़ आपके लिए होने वाली है, जहां पर आपको रियल क्राइम के बारे में, मतलब कि रियल घटना के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। लेकिन अगर आप लोगों ने इससे पहले इस केस के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ रखा है, जान रखा है डिटेल में, तब तो यहाँ पर आपको उतनी कुछ नई चीज़ें देखने को नहीं मिलेगी। कुल मिला जुला कर अगर मैं बात करूँ ओवरऑल इस सीरीज़ के बारे में, तो ये सीरीज़ ज़रूर एक बार देखने लायक बनती है, लेकिन सिर्फ तभी जब आपको क्राइम डॉक्यूमेंट्रीज देखना पसंद है। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को फोर आउट ऑफ फाइव स्टार, और आशा करता हूँ कि आगे के समय में नेटफ्लिक्स और भी इसी टाइप की सीरीज़ हमारे सामने पेश करती रहे।